दोस्तों दोस्तों कैसे दोस्तों आज मैं यह जो आप देख रहे हैं यह चोटा सा नाला है तो आप देख सकते हैं कि इस नाले में आज पूरी रात बारिश हुई है और इतनी भारी बारिश हुई है माचल में कि आप देख सकते हैं कि नाला इतना ऐसे लग रहे हैं कि नदी बदर काली तो दोस्तों ऊपर ऊचे पहाड़ों में बारिश ओर आए और जिसका करण यहां अब भारी बारिष हुए तो मैं इस बारिश को देख रहा था कि देखो कि मैं पास हुं नाले के पास हुँ और आप देख सकते हैं दोस्तो ये नाला ऐसे लग रहा है कि इस नाले को अभी क्रोस नहीं कर सकते हैं कि नाले में पानी जो हब बहुत जादा है और इतनी बारिश हुई है तो दोस्तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्रिस वीडियो को लाइक करें और चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें औ हिमाचल में बहुत भारी बारिश हुई है अगर आप हिमाचल आ रहे हैं तो इसलिए हिमाचल में सोच समझ कर आएं क्योंकि हिमाचल में बरसात का मौसम है बरसात का मौसम यहां पर अच्छा नहीं होता तो इसलिए अपने परिवार को यह बचाएं और नदी और नालों के करीब ना जाएं जिससे क्योंकि कोई दुरुगट ना गटी तो सकती है दोस्तों हमेशा नालों से दूर है मैं भी उपर से थोड़ा वीडियो बना रहा हूँ वैसे तो बिल्कुल नाले के पास यहूँ मैं गर थोड़ा उचा हूँ अगर बाईचांस पानी बढ़ता है तो मैं पीछे हड़ जाऊँगा तो दोस्तों हम तो यहां के लोकल है तो आप देख सकते हैं उपर पहाड़ों में बारिश का चारोतर बादल है और रात के 12 बज़े से बारिश होई है एक जैसी भारी बारिश हुई है तो दोस्तों ऐसी बारिश मैंने भी इससे पहले कभी नहीं देखी मेरे भी 30-32 साल उमर होगी है तो मैंने 30-32 साल की उमर में मैंने इतनी बारिश जबर दस बारिश नहीं देखी कि जो बारिश रात क्यों है और ये नाले जो हैं ये दूसरी बारश या और नाले जो है नाले नाले बिलकुल उफान पर हैै तो दोस्तो ये देख सकते हैं अब इस नाले को आप burada कह सकते हैं क्योंकि इस नाले की चुड़ाई जो है नदी के बराबर की है और इसमें पानी इतना है कि आप इसमें बेह जाओगे तो दोस्तो और इस नाले की कम से कम मेरे खाल से 400-400 मिटर तो चुड़ाई है और उपर पाड़ों में बहुत बारिश हो रही है जिसके कारण ये मैदानी इलाका है तो साथ में अधर पंजाब टच होता है तो पानी देखो कि यहां कैसे आ रहा है और दोस्तो जैसे जैसे बारिश जिस हिसाब से बारिश चल रही है और अभी भी थोड़ी थोड़ी बारिश हो रही है और मुझे लगता है कि अब ये दो तिन दिन में बारिशी बंद होगी और जिसे इसाब से ये नाले इतने सालों में ये नाले 15 सालों के बाद उफान माई है और जैसे अभी धरमशाला में बादल फटा था तो दोस्तों बो तो कुछ भी नहीं था था जैसी बारिश आज रात को हुई है पता नहीं अब कहां कहां बादल फटे हैं तो ये आज शाम तक पता चल जाया कि कहां पर कितना नुक्सान हुआ क्योंकि अब तो मकान भी धसने वाले हैं जमीन में क्योंकि जिसी साथ से जमीन में पैर धसरा है जिसी से जमीन में एली झाल